नमस्कार दोस्तों, मैं पूनम आपका स्वागत करती हूँ आपके अपने cooking channel cook with Poonam में। दोस्तों, आज हम बनाएंगे gwarfali की sabji और ये बहुत ही स्वादिष्ट होती है। और इसी के साथ मैं आपको बताऊंगी कि आप ग्वारफली को उसके जो रेसे होते हैं उसको बड़ी ही आसानी से किस तरह से आप निकाल सकते हैं। तो जनरली आप लोग जब निकालते हैं तो इस तरह से इसके रेसे निकालने की कोशिश करते हैं जब ये कच्चा होता है, लेकिन तब ये अच्छी तरह से निकलता नहीं है और रेसे आपके मुंह में आते हैं, जो कि सब्जी में अच्छा नहीं लगता है। तो चलिए आज मैं आपको एक नया तरीका बताती हूँ जो बहुत ही आसान है और इसके सारे रेसे उस तरह से अगर आप निकालेंगे तो निकल जाएंगे। तो चलिए मैं आपको बता देती हूँ कि हमने इसके रेसे किस तरह से निकाले हैं। तो सबसे पहले हमने ग्वारफली को अच्छे से धुल के और बर्तन में डाल लिया है और उसके बाद हमने पानी डाल के और इसको उबलने के लिए रख देना है। जब ये उबल के और ठंडा हो जाएगा तब हम इसको छीलेंगे। तो देखिए हमने कढ़ाई चढ़ा दी है और करीब पाँच से सात मिनट इसको लगेगा उबलने के लिए। और अब देखिए मैंने उबाल के इसको ठंडा कर लिया है और अब मैं आपको दिखाती हूँ कि इसके रेसे कितने आसानी से निकल जाएंगे। तो आप अगर इस टेक्निक को अपनाकर और इसके रेसे निकालते हैं तो आपके लिए बहुत ही आसानी भी होगी और सारे रेसे आपके अच्छे से निकल जाएंगे। तब आपकी सब्जी भी बहुत ही स्वादिष्ट बनेगी, क्योंकि जब रेसे मुंह में आते हैं तो सब्जी खाने में अच्छा नहीं लगता है। इसके रेसे निकालने का ये सबसे आसान तरीका है और बहुत ही जल्दी ये निकल भी जाता है और इसमें बिल्कुल भी रेसे बचते नहीं हैं। तो मैं हमेशा इसी तरीके से इसको उबाल के और तभी इसके रेसे निकालती हूँ। और आप देख रहे हैं इसके एक छोटे से छोटे रेसे भी इसके सारे निकल आएंगे। तो आप भी अगर इस टेक्निक को अपनाकर और इसके रेसे निकालेंगे तो आपके लिए बहुत ही आसान हो जाएगा और जल्दी भी हो जाएगा। तो इस तरह से मैं रेसे निकालती हूँ। और चलिए मैं अभी आपको दिखाती हूँ कि इसके सारे रेसे किस तरह से ये देखिए निकल जाते हैं और अधिक मात्रा में निकलते हैं। अगर कच्चा आप निकालें तो बिल्कुल भी इस तरह से नहीं निकलता। तो अब चलिए हम मसाला बना लेते हैं इसके लिए। तो हमने इसमें दो छोटे चम्मच सरसों डाल दिया है और इसमें हम डाल देंगे हरी मिर्च, लहसुन, अदरक, जो भी डालना है आप इसमें डाल के इसका एक अच्छा सा पेस्ट बना लें। तो अब देखिए पहले हमने इसको सूखा ही चला दिया था और अब इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे और उसके बाद हम इसका एक बढ़िया सा पेस्ट तैयार कर लेंगे और उसके बाद हम इसी में बाकी सारे मसाले भी ऐड कर देंगे। तो ये हमारा देखिए पेस्ट तैयार हो गया है। अब इसी में हम जो और मसाले होते हैं रेगुलर सब्जी वाले, उसको भी इसी में हम मिक्स करेंगे। तो इस, इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल के और इसको भी धुल के निकाल लेंगे जो हमारे जार में लगा हुआ है, और उसके बाद इसमें हम मसाले ऐड करेंगे। तो मसालों में हमने इसमें डाल दिया है हल्दी आधा चम्मच, और उसके बाद हम इसमें डालेंगे गरम मसाला, और फिर हमने इसमें दो चम्मच सब्जी मसाला डाल दिया है।
सभी मसालों को इसमें डाल के हम अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि हमारे वो भी मसाले जो हैं वो इसमें फूल जाएं। और आप चाहें तो इसमें धनिया जीरा पाउडर भी डाल सकते हैं। अगर आप सब्जी मसाला नहीं डालते हैं तो आप धनिया जीरा का पाउडर डाल दें। सब्जी मसाला डालने से इसमें सारी सब्जियों का मसाला जो है ऐड हो जाता है, इसलिए हमने इसमें सब्जी मसाला डाल दिया है। अब हमने कढ़ाई चढ़ा दी है। कढ़ाई में हमने डाल दिया है तेल और जैसे ही हमारा तेल गर्म होगा हम इसमें आधा चम्मच जीरा डाल देंगे। और जीरा चटकने के बाद हमने एक प्याज बड़ा साइज का काट के रखा है बारीक बारीक, उसको हम इसमें डाल देंगे। और जब हमारा प्याज थोड़ा सा भुन जाएगा, थोड़ा सा ब्राउन कलर आ जाएगा इसमें, तब हम इसमें डालेंगे मसाले और मसालों को हम अच्छी तरह से भूनेंगे। तो लगभग देखिए प्याज हमारा हो चुका है और मसाले हमने इसमें डाल दिए हैं। अब इसका सबसे अच्छा काम है कि आप फ्लेम कम कर दें और अच्छी तरह से इस मसालों को भूनें। तब तक भूनें जब तक ये मसाले आपके तेल नहीं छोड़ देते हैं। अगर आपके मसाले अच्छे से नहीं भूनते हैं तो फिर सब्जी का स्वाद अच्छी तरह से नहीं आता है, क्योंकि सारे मसालों का जायका जब आप धीमी आंच पे भूनेंगे तभी उसका उभर के आता है। तो देखिए लगभग मसाले हमारे भून चुके हैं और अब हमने इसमें सब्जी डाल दी है। एक ग्वारफली जो हमने छील के अभी रखी थी उसको हमने डाल दिया है। अगर आप चाहें तो इसको चक्कू से छोटा-छोटा भी कर सकते हैं, लेकिन उसकी कोई बहुत ज़्यादा आवश्यकता नहीं होती है। तो हमने इसको जिस तरह से तोड़ा था बस उसी तरह से छोड़ दिया है। थोड़ा सा हम इसी से पलटे से जो है उसको दबा दबा के कट कर देंगे, जो थोड़ा बहुत बड़ा होगा वो कट हो जाएगा। अब हमने इसमें डाल दिया है पानी थोड़ा सा, ताकि मसाले हमारे आपस में अच्छे से मिक्स हो जाएं। और उसके बाद इसमें हम नमक डाल के और इसको हम ढक के पकने देंगे। तो नमक आप अपने स्वाद के अनुसार यूज करें और जितना भी आपको खाना है। हम तो इसको चावल के साथ भी खाते हैं और आप जैसे भी खाना चाहें, चावल दाल या रोटी के साथ जिससे भी खाना चाहें आप उस हिसाब से नमक ऐड कर लें। अब हम इसको ढक के रख देंगे थोड़ी देर पकने के लिए और जब ये पक जाएगा तब हम इसको निकाल लेंगे। तो अब देखिए सब्जी मेरी बिल्कुल तैयार हो चुकी है और देखिए सारे एकदम इसके रेसे निकल गए हैं, तो अच्छी तरह से ये गल भी गया है। और अब इसको हम निकाल लेते हैं एक बाउल में जिसमें हमको सर्व करना है, तो उसमें हम निकाल लेंगे। और क्योंकि हमने कास्ट आयरन की कढ़ाई में बनाया है, अगर हम उसमें छोड़ देंगे तो सब्ज़ी हमारी काली पड़ जाएगी, इसलिए हम इसको निकाल लेते हैं और उसके बाद हम इसको सर्व करेंगे। तो सब्ज़ी देखिए बिल्कुल रेडी हो चुकी है मेरी और बहुत ही स्वादिष्ट सब्ज़ी बनी है। तो उम्मीद है आपको भी ये पसंद आएगा और अगर पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर करिएगा और बेल भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। फिर मिलेंगे एक नए रेसिपी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।